नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ rpsc और आरएसएसबी से रिलेटेड न्यूज़। मुख्यमंत्री जनसंपर्क प्रकोष्ठ राजस्थान सरकार की तरफ से। आ जाइए और सुनिए ध्यान से, मैं आपको गुड न्यूज़ देने वाली हूँ। जिनकी जॉइनिंग रुकी हुई है, जिनकी भर्तियाँ लंबित चल रही है, उनका मुख्यमंत्री के द्वारा एक बहुत बड़ा सौगात दिया है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने। 19 सितंबर की सबसे बड़ी न्यूज़, इसके लिए बने रहिए मेरे वीडियो पर। राजस्थान सरकार मुख्यमंत्री जनसंपर्क प्रकोष्ठ सीएम ने की विभिन्न भर्तियों की प्रक्रियाधीन भर्तियों की समीक्षा और कहा कि कैलेंडर के अनुरूप समयबद्ध रूप से भर्तियाँ सुनिश्चित की जानी चाहिए। तो देखो क्या कहा अशोक गहलोत ने। अशोक गहलोत ने कहा कि राजस्थान लोक सेवा आयोग एवं राजस्थान राज्य कर्मचारी चयन बोर्ड आरएसएसबी, राजस्थान प्रशासनिक सेवाओं, राज्य सरकारों एवं अधीनस्थ सेवाओं की भर्ती कैलेंडर के अनुरूप समयबद्ध रूप से पूरी करे। उन्होंने कहा कि संघ लोक सेवा आयोग की तरह ही समय पर भर्ती विज्ञापन निकले, नियमित परीक्षा हो और साक्षात्कार भी समय समय पर हो, ताकि भर्तियाँ ज़्यादा लंबित ना रहे। गहलोत शनिवार को मुख्यमंत्री निवास पर विभिन्न विभागों की प्रक्रियाधीन भर्तियों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समीक्षा कर रहे थे। उन्होंने कहा कि किसी भी विभाग द्वारा भर्ती की संकल्पना भेजे जाने पर उसकी समीक्षा की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि किसी भी विभाग द्वारा भर्ती की अभ्यर्थना भेजे जाने के बाद परीक्षा आयोजित होने और परिणाम ज़्यादा होने में ज़्यादा समय नहीं लगे, इसके लिए विभाग rpsc एवं राज्य कर्मचारी चयन बोर्ड के साथ समन्वय स्थापित करें। मुख्यमंत्री ने कहा कि सेवा नियमों की अड़चनों के कारण कई बार भर्तियाँ भटकती है, ऐसे में आवश्यकता पड़ने पर सेवा नियमों में संशोधन किया जाना चाहिए। जहाँ तक संभव हो भर्ती का विज्ञापन निकालने से पहले ही संबंधित विभाग यह सुनिश्चित करे कि उस परीक्षा की तिथि पर कोई अन्य परीक्षा पहले से ही निर्धारित नहीं हो, जिससे परीक्षा स्थगित होने की नौबत नहीं आए। यह प्रयास हो कि एक बार भर्ती विज्ञापन निकलने के बाद उसमें बार बार संशोधन नहीं करना पड़े। तो विद्यार्थियों, अशोक गहलोत ने यही कहा कि जो परीक्षाएँ नहीं हो पा रही है या जिन परीक्षाएँ हो चुकी है उनमें ज्वाइनिंग नहीं हो पा रही है, उनके लिए एक बड़ी सौगात लेकर के आया है ये ये न्यूज़। श्री गहलोत ने न्यायिक निर्णयों के कारण लंबित भर्तियों के संदर्भ में पिछले चार माह में हुई प्रगति एवं करीब 6000 भर्तियों पर स्थगन आदेश हटने एवं भर्तियाँ पूरी होने पर संतोष व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि शेष जो भर्तियाँ न्यायिक प्रक्रिया के कारण लंबित हैं, उनमें प्रभावी रूप से पैरवी की जाए और संबंधित विभाग राज्य के महाधिवक्ता और अतिरिक्त महाधिवक्ताओं के साथ समन्वय स्थापित कर न्यायालयों में अपना पक्ष मजबूती से रखे। उन्होंने कहा कि भर्तियों के कोर्ट में अटकने के कारण कई बार अभ्यर्थियों को नियुक्ति के लिए लंबा इंतजार करना पड़ता है। मुख्यमंत्री ने कहा कि चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन का कार्य तय समय में हो। rpsc एवं अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड विज्ञापन के माध्यम से अभ्यर्थियों को इस संबंध में सूचना दे एवं इसके लिए एक समयावधि तय कर दी जाए। दस्तावेज सत्यापन के लिए अभ्यर्थियों को बार बार अवसर देने के बजाय कट ऑफ डेट एक बार ही तय कर दी जाए। उन्होंने कहा कि चयनित अभ्यर्थियों का परिवीक्षा काल पूरा होने के बाद स्थायीकरण समय पर हो, यह सुनिश्चित किया जाए। मुख्यमंत्री ने reet की परीक्षा भी समय पर आयोजित कराने के निर्देश दिए। उन्होंने शिक्षा, चिकित्सा, महिला एवं बाल विकास, ग्रामीण विकास, पंचायती राज, राजस्व, कृषि, वन और पर्यावरण, आयुर्वेद सहित अन्य विभागों में प्रक्रियाधीन भर्तियों की वर्तमान स्थिति की जानकारी विभाग के अधिकारियों से ली। वीसी के दौरान प्रमुख शासन सचिव श्रीमती रोली सिंह ने बताया कि वर्तमान सरकार के कार्यकाल में 10 अगस्त 2020 तक छिहत्तर हजार दो सौ पैंसठ नियुक्तियाँ दी जा चुकी है। 2560 के परिणाम जारी हो चुके हैं। पंद्रह सौ इकहत्तर के साक्षात्कार होने हैं। सात हजार तिरपन पदों के लिए परीक्षाएँ आयोजित हो चुकी है, परिणाम जारी करना शेष है, जबकि इक्कीस हजार पदों की भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हो चुके हैं, परीक्षा आयोजित होनी है। उन्होंने बताया कि कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रकोप के कारण भी कई भर्ती परीक्षाएँ आयोजित करने में देरी हो रही है। तो आपने देखा कि मुख्यमंत्री ने जो समीक्षा रिपोर्ट अपनी दी है और प्रक्रियाधीन भर्तियों के मामले में जो समीक्षा दी है, उसके आधार पर विद्यार्थियों हम कह सकते हैं जो कि आगामी तैयारियां कर रहे हैं कि जल्द ही आपकी reet की वैकेंसी आने वाली है। फर्स्ट ग्रेड की काउंसलिंग वाले जो विद्यार्थी हैं उनको जल्द ही ज्वाइनिंग मिलने वाली है, तो तैयार हो जाइए। जो बच्चे reet की तैयारी कर रहे हैं वो reet की तैयारियों में जुट जाए, क्योंकि कई भी कभी भी नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। तो आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह से आपके लिए वीडियो बनाती रहूं और न्यूज़ अपडेट देती रहूं। आगामी जो बच्चे या विद्यार्थी छात्र जो reet या अदर कॉम्पिटिशन्स की तैयारी कर रहे हैं वो लेटेस्ट न्यूज़ जानने के लिए Nav Bharti Study Circle से जुड़े, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक्स के ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट दें, ताकि मैं आगे भी आपको इसी तरह से आपके लिए वीडियो बनाती रहूं विद्यार्थियों, और आपके लिए इसी तरह की न्यूज़ लाती रहूं, आपको नई सौगात देती रहूं विद्यार्थियों। धन्यवाद।
कम पे चलाना तीन पे।